मध्य प्रदेश के पूर्व मंत्री सिहावल विधायक कमलेश्वर पटेल भोपाल से रीवा पहुँचे, जहाँ राजनिवास में कांग्रेसी कार्यकर्ताओं से मुलाकात की। इस दौरान पत्रकारों से चर्चा करते हुए श्री पटेल ने कहा कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा से बीजेपी बेचैन है। श्री पटेल ने कहा कि लोकसभा विधानसभा चल नहीं रही है, जिससे मजबूर होकर कांग्रेस अपनी बात जनता के बीच में ले जा रही है। भारत जोड़ो यात्रा का मुख्य उद्देश्य भाजपा सरकार के कुशासन को उखाड़ फेंकना है, न कि सत्ता में बैठकर शासन करना। पूर्व मंत्री कमलेश्वर पटेल ने भाजपा सरकार पर किस तरह से निशाना साधा और राहुल गांधी के भारत जोड़ो यात्रा के संबंध में क्या कहा है, आइए सुनते हैं।
जिस तरह से पूरे मध्य प्रदेश में किसान हो, मजदूर हो, युवा शिक्षित बेरोजगार हो, हमारी माता बहन है, ऐसा कोई वर्ग नहीं बचा है जो परेशान नहीं हो। अधिकारी कर्मचारी है, हर वर्ग परेशान है भारतीय जनता पार्टी की सरकार के कुशासन से। तो स्वाभाविक रूप से राहुल गांधी जी की जो ये यात्रा मध्य प्रदेश में भी आ रही है, भारत जोड़ो यात्रा, इस भारत जोड़ो यात्रा के माध्यम से कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ताओं का मनोबल तो बढ़ा ही है, पर मध्य प्रदेश की हम कह सकते हैं कि जनता में, चाहे वो किसान हो, चाहे मजदूर हो, बेरोजगार हो, चाहे वो हमारे छात्र लोग हो, हर किसी को उम्मीद जगी है कि मध्य प्रदेश का कुशासन खत्म होगा। और सच बात तो ये है कि राहुल गांधी जी जो भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं, वो सरकार बनाने के लिए यात्रा नहीं कर रहे हैं, बल्कि भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार है, भारतीय जनता पार्टी के जो नेता है, जिन्होंने बड़े-बड़े वादे करके सरकार तो बना लिए थे, पर उन वादों से मुकर गए हैं। आज महँगाई चरम सीमा पर है, बेरोजगारी चरम सीमा पर है, भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है, हमारी संवैधानिक संस्थाओं को कमज़ोर करने का काम किया जा रहा है, जाति और धर्म के नाम पे लड़ाने की कोशिश की जा रही है, शैक्षणिक संस्थाओं की सारी व्यवस्थाएं गड़बड़ कर दिया है। आज तो हमारे देश की हिस्ट्री ही बदलने में लगे हुए हैं। और इन सब परिस्थितियों को देखते हुए राहुल गांधी जी ने भारत देश के लिए, भारत देश के नौजवानों के लिए, भारत देश की नई पीढ़ी के लिए आंदोलन शुरू किया है कि हमारा किसान अगर परेशान है, हमारा शिक्षित बेरोजगार परेशान है, कहाँ गए इनके वादे? अच्छे दिन तो आए नहीं। दो करोड़ प्रतिवर्ष बोले थे कि दो करोड़ प्रतिवर्ष बेरोजगारों को रोजगार देंगे, महँगाई आधी कर देंगे, काला धन लाके सबके खाते में पंद्रह पंद्रह लाख रुपए डाल देंगे, किसानों की आय दोगुनी कर देंगे, भ्रष्टाचार खत्म कर देंगे। पर किसी भी विषय में भारतीय जनता पार्टी की सरकार कारगर नहीं साबित हुई है। और इसीलिए राहुल गांधी जी ने देश की समस्याओं को देखते हुए, नौजवानों, बेरोजगारों, किसानों की समस्याओं को देखते हुए राहुल गांधी जी ने ये तय किया कि हम सड़क पे उतरेंगे, क्योंकि संसद चलती नहीं है, संसद में किसी की बात कही नहीं जा सकती, विधानसभाएं चलती नहीं हैं। तो जो हमारी संवैधानिक संस्थाएं हैं, जहां सांसद विधायक जनता चुन के भेजती है कि हमारी आवाज़ को संसद में, विधानसभा में हमारा जनप्रतिनिधि उठाएगा, सरकार का कान खड़ा करने का काम करेगा, सरकार को कटघरे में खड़ा करके अपनी आवाज़ को बुलंद करेंगे और न्याय दिलवाने का काम करेंगे। पर जब संवैधानिक संस्थाओं को कमज़ोर करने का जब काम शुरू हुआ तो राहुल गांधी जी ने ये तय किया कि अब हमें देश के लिए सड़क पे उतरना पड़ेगा, जनता के बीच में जाके बात करनी पड़ेगी, और उन्होंने वही काम किया है। चाहते तो राहुल गांधी जी जिस परिवार से है, उनके तीन तीन पूर्वज देश के प्रधानमंत्री रहे और बहुत अच्छी पोजीशन में थे, उनके पास किसी भी प्रकार के संसाधन की कमी नहीं थी, पर उन्होंने जो त्याग और समर्पण हमारे भारत देश के नौजवानों के लिए, भारत देश के प्रत्येक नागरिक के लिए, हर जाति धर्म के लोगों के लिए जो उन्होंने त्याग और समर्पण दिखाया है, यही त्याग और समर्पण पूज्य महात्मा गांधी जी ने, स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों ने भी अंग्रेजों को खदेड़ने के लिए किया था, और वही काम आज राहुल गांधी जी देश के लिए ये काम कर रहे हैं। उनके लिए जितनी भी बधाई दी जाए, जितनी उनके लिए दुआ की जाए भगवान से, वो कम है।
मरण की भी बात हो रही है।
देखिए, इवेंट करते हैं भारतीय जनता पार्टी के नेता, सरकार में बैठे हुए मुख्य लोग 18 साल से क्या कर रहे थे भाई? 17 साल से तो इन्हीं की सरकार है ना, तो 17 साल से सो रहे थे। अब इवेंट करने की ज़रूरत है। जब उनको लगा कि हमारी सत्ता जाने वाली है, पहले भी सरकार तो चली गई थी, सरकार तो कांग्रेस की बनी थी, जनता ने तो इनको खदेड़ दिया था, पर इन्होंने जोड़ तोड़ करके, खरीद फरोख्त करके संवैधानिक संस्थाओं की खिल्ली उड़ा के ये सरकार बनाई थी। और जनता को क्या मिला? कितनी तेजी से कमलनाथ जी प्रदेश की जनता के हित में काम कर रहे थे, किसानों की कर्ज माफी से लेके 1000 गौशाला बनाने से लेके इंदिरा गृह ज्योति योजना के तहत सौ रुपये सौ यूनिट बिजली का प्रावधान किया था, दस हार्स पावर तक बिजली का बिल आधा करने का किया था, ट्रांसफार्मर्स बदलने की नीति बनाई थी। आज गांव-गांव में ट्रांसफार्मर जले हुए, हजारों की संख्या में रीवा डिवीजन में ट्रांसफार्मर जले हुए हैं, लोग परेशान हैं। सामाजिक सुरक्षा पेंशन 300 से बढ़ा के 600 करने का काम किया था। आज गौशालाएं जो बनी थी वो जर्जर स्थिति में है, 4000 नवीन गौशालाएं बनाने की भी स्वीकृति दी थी। आवारा पशु से सबसे ज़्यादा किसान परेशान है। तो अगर कमलनाथ जी होते तो हमारे बेरोजगारों को, युवाओं को रोजगार भी मिलता, 70% स्थानीय लोगों को रोजगार मिले, ऐसी नीति कमलनाथ जी बनाने जा रहे थे। मैग्निफिसेंट एमपी जो इंडस्ट्रीज को मध्य प्रदेश में आमंत्रित करने का या उद्योग स्थापित हो, उसके लिए इंदौर में कितना व्यवस्थित ढंग से हुआ था, और देश का कोई ऐसा उद्योगपति नहीं था कि जो उसमें शामिल नहीं हुआ हो। अब इनको तो जाके न्योता देना पड़ता है, इवेंट करते हैं, इनके बस का कुछ नहीं है। इन्होंने देश की शैक्षणिक व्यवस्था, स्वास्थ्य व्यवस्था मध्य प्रदेश की पूरी तरह से चौपट कर दी है।
स्कूल खाली पड़े हैं। कोविड में आपने देखा क्या स्थिति थी, लोग दवाई के अभाव में जाने चली गई, जिनकी डेथ हुई कोविड का सर्टिफिकेट है, आज तक उनके खाते में राहत राशि नहीं मिली। और देने का तो प्रावधान दो लाख का था, चार लाख का था, देते देते पचास हज़ार रुपये आ गए, वो भी नहीं मिला। तो देखिए इनकी सारी व्यवस्था सिर्फ लूट खसोट मची हुई है। आयुष्मान कार्ड लेके चले जाएं हॉस्पिटल्स में, क्या दुर्दशा होती है मरीजों की, हमारे पास तो डेली कंप्लेंट्स आती है। एक ही काम चल रहा है, कौन सा जन अभियान सेवा पर चलाते हैं समझ में नहीं आता। पहले ग्राम उदय से भारत उदय चलाया था पिछली चुनाव के टाइम में, और इस बार अभी जन सेवा अभियान चल रहा है। कौन सी सेवा है, आवेदन पर आवेदन। अब तो गरीबों का विश्वास उठ गया, कोई आवेदन देने भी नहीं जा रहा है।